सल्मान खान की फिल्म ट्यूब लाइट सिनेमा घरों में रिलीज हो गई है सल्मान के साथ उनकी मा सुशीला चरक यानी सल्मा खान भी इसकी प्रोडियूसर है वैसे साल 2009 में मा बेटे एक इंटर्व्यू के लिए भी साथ आये थे इस दोरान सल्माने सल्मान के ड्राइविंग स्किल्स पर सवाल उठाये थे जब सल्मा बोली जब वे ड्राइव करते हैं तो मैंने उनके साथ नहीं बाढ़ती इंटर्व्यू में सल्मान ने कहा था जब सल्मान ड्राइव कर रहे होते हैं तो मैं उनके साथ नहीं बाढ़ती इस दोरान सल्मान ने बीच में बात काटते हुए सवाल किया था ममा जब मैं ड्राइविंग कर रहा होता हूँ तो आप मेरे साथ क्यों नहीं बैठती आप मेरी ड्राइविंग के बारे में गलत इंप्रेशन दे रही है तब सल्मान ने जवाब दिया था नहीं ऐसा नहीं है सल्मान को ट्राइविक सिगनल पर रुकना पसंद नहीं है वे इधर से उधर जिग जैग टाइब की गाड़ी चलाते हैं तो मुझे चक कर आते हैं इसके आगे की बात सल्मान ने पूरी की थी उन्होंने कहा था आपको पता है की मुझे पर एक एक्सिडेंट केस है और यह शो पर कहने के लिए सही बात नहीं है जब कभी वे मेरे बगल वाली सीट पर बैठती हैं तो राम राम जपना शुरू कर देती हैं यहां तक की सोहिल और अर्बाज के साथ भी उनका यही हाल होता है